रोकर मुस्कुराने का मज़ा ही कुछ और है, ज़िंदगी में कुछ खो कर पाने का मज़ा ही कुछ और है। ज़िंदगी में हार और जीत तो लगी रहती है दोस्तों, लेकिन हार के जीतने का मज़ा ही कुछ और आता है। सो गुड इवनिंग दोस्तों, welcome to online study point. कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है, डेली इवनिंग में सात बजे आपके लिए मैंने एक नई सीरीज स्टार्ट की जिसका क्या नाम है, GK booster test. इसमें टोटल फिफ्टी क्वेश्चन रहते हैं, सभी सब्जेक्ट इंक्लूड रहते हैं, मिक्स क्वेश्चन रहते हैं ये। तो इस सीरीज का पार्ट सिक्स है, पांच पार्ट मैंने करा चुका है, आप लोगों ने काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स दिया। और आने वाले एग्जाम जैसे कि railway, NTPC, SSC, PSC, police, लेख लेखपाल भर्ती, शिक्षक भर्ती और वनडे एग्जाम, जितने भी वनडे एग्जाम होते हैं सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। तो आप इस डेली पार्टिसिपेट जरूर किया करें दोस्तों। फटाफट से शेयर कर दें प्लीज़ अपने सभी मित्रों के साथ, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। लिंक को कॉपी करके सबसे पहले आपको शेयर करना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ सकें। और दोस्तों इसी तरह की रेगुलर वीडियोज़ के लिए फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों फटाफट से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोग लाइक कर दें। अगर आप लोग जुड़े हैं तो फटाफट लाइक कर दें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। टेलीग्राम पे इसका PDF फाइल मिल जाएगा दोस्तों। हमारे पूरे PDF, पूरे लेक्चर के PDF इस टेलीग्राम पे अपडेट होते हैं। टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, online Study Point सर्च करके आप अपने टेलीग्राम पे, और लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। चलिए देखते हैं हमारे जो कल के टॉप टॉपर थे हमारे पाँच, वो थे प्रदीप जांगीर, रवि मल्होत्रा, नरेंद्र कुमार, शिवम भारती और आराधना पटेल। तो आप सभी को बधाई हो, आप सबने काफ़ी अच्छा प्रयास किया है। दोस्तों आप भी पार्टिसिपेट करिए और आपका भी नेक्स्ट वीडियो में आपका भी नाम यहाँ पे शो होगा हमारे चैनल पर, ठीक है। तो अगर आपने अभी तक इसको दोस्तों शेयर नहीं किया तो सबसे पहले आज शेयर करेंगे, फिर स्टार्ट करते हैं, थोड़ी देर वेट कर लेते हैं। सबसे पहले आपको शेयर करना है, लिंक कॉपी करिए, जितने भी आपके व्हाट्सएप ग्रुप हैं, फेसबुक ग्रुप हैं, आज टू थाउजेंड स्टूडेंट यानी कि दो हज़ार स्टूडेंट आज लाइव होने चाहिए दोस्तों, ठीक है। हाँ, सबसे पहले आपको शेयर कर देना है, सबसे पहले शेयर करिए, फिर आगे बढ़ते हैं। और वीडियो एक बार फटाफट से लाइक कर दीजिए। तैयारी करते रहना है, आपको बिल्कुल भी निराश नहीं होना है। एग्ज़ाम काफ़ी सारे आने वाले हैं दो हज़ार बीस में, यूपी गवर्नमेंट, एमपी गवर्नमेंट काफ़ी सारे एग्ज़ाम होने वाले हैं। तैयारी बिल्कुल एक एक टॉपिक की करते रहिए। चलिए फिर फटाफट से स्टार्ट करते हैं। I hope आप लोगों ने शेयर कर दिया होगा। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, बताइए जल्दी से। पाँच सेकंड का टाइम मैं आपको हर क्वेश्चन में दूंगा, बताइए फटाफट से पहले क्वेश्चन का आंसर। भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? हरित क्रांति ये एग्जाम में कई बार पूछा जाता है। वेरी गुड दोस्तों, बिल्कुल सही, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा नाइनटीन सिक्सटी सेवन सिक्सटी एट में, ठीक है। देखिए हरित क्रांति से रिलेटेड क्वेश्चन क्या बनते हैं एग्जाम में, तो हरित क्रांति के जनक कौन माने जाते हैं भारत में? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन, ठीक है। स्वामीनाथन को भारत में हरित क्रांति के जनक माना जाता है। मैंने कल के लेक्चर में बताया था कि हरित क्रांति के विश्व में जनक, विश्व में हरित क्रांति के जनक किसको माना जाता है? डॉक्टर नॉर्मन बोरलाग को। नॉर्मन बोरलाग को विश्व हरित क्रांति के जनक माना जाता है। भारत में एम एस स्वामीनाथन को शुरुआत नाइनटीन सिक्सटी सेवन सिक्सटी एट से हुई थी। तो ये एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर अगला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर, विश्व का सर्वाधिक सिंचित क्षेत्र किस देश में है? विश्व का सर्वाधिक सिंचित क्षेत्र किस देश में है? वेरी गुड दोस्तों, बहुत बढ़िया, आप सभी राइट आंसर दे रहे हैं। चलिए बताइए फटाफट से, चलिए, बहुत अच्छा प्रयास। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा चाइना, ठीक है। विश्व में सर्वाधिक सिंचित क्षेत्र किस देश का है? चाइना का है। क्वेश्चन नंबर थर्ड में आगे बढ़ने से पहले देखिए यहाँ पर जीके का निचोड़, यानी कि पूरा जीके आपका इसमें सार संग्रह दिया गया है। इस PDF का नाम है जीके ब्रह्मास्त्र, इसको आप परचेज कर सकते हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण है। उनचास रुपये फिफ्टी परसेंट ऑफर चल रहा है अभी, सभी Government exam के लिए है, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन जो हमारा देखिए, भारत का बोस्टन के रूप में किस शहर को जाना जाता है? भारत का बोस्टन के रूप में किस शहर को जाना जाता है? काफ़ी अच्छा प्रश्न है, एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। बताइए जल्दी से दोस्तों, भारत का बोस्टन के रूप में किस शहर को जाना जाता है? फटाफट से बताएंगे। डेली आपको टाइमिंग याद रखनी है, 7 PM पे शाम को GK Booster Test आयोजित होता है। तो जो नए स्टूडेंट जुड़े रहे हैं फटाफट चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको ऐसी नोटिफिकेशन मिल सके। वेरी नाइस दोस्तों, ऑप्शन सी अहमदाबाद को, ठीक है, भारत का बोस्टन अहमदाबाद को कहते हैं। बहुत बढ़िया दोस्तों, आगे बढ़ते हैं फटाफट से। भारत में सर्वाधिक कच्ची सड़कों वाला राज्य कौन सा है? आप लोग काफ़ी टाइम लगाते हैं, फटाफट आंसर कीजिए। भारत में सर्वाधिक कच्ची सड़कों वाला राज्य कौन सा है? बहुत बढ़िया दोस्तों, आप सबकी तैयारी अच्छी चलेगी। मॉक टेस्ट जरूर डेली सॉल्व किया करें, पूरा दिन आप जीके पढ़ें, जीएस पढ़ें, मैथ्स रीजनिंग सॉल्व करें और लास्ट रात शाम को 7 बजे समय निकाल कर 20 मिनट का आप डेली पार्टिसिपेट किया करें। चलिए बहुत बढ़िया, very good, option C Odisha correct हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 5 फटाफट से, भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष हुआ था? बताइए फटाफट, बताइए फटाफट से। वीडियो अगर आपने लाइक नहीं किया तो एक बार सभी लोग फटाफट लाइक कर दे, सभी लोग एक बार लाइक कर दे फटाफट दोस्तों। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। 1950 में जो है भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण किया गया था। फिर आपका अगला क्वेश्चन है, का, काकड़ापारा परियोजना किस नदी पर स्थित है? काकड़ापारा परियोजना किस नदी पर स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बताइए फटाफट से। चलिए वेरी नाइस दोस्तों, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, ताप्ती नदी पर स्थित है, ठीक है, काकड़ापारा परियोजना ताप्ती नदी पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर सेवन तो दोस्तों देखिए हमारा, जबलपुर किस नदी के किनारे बसा है? जबलपुर शहर किस नदी के किनारे बसा है? चलिए जबलपुर से कौन कौन है कमेंट बॉक्स में बताएं। जबलपुर से कितने लोग अभी लाइव देख रहे हैं बताइए फटाफट से। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, नर्मदा नदी, ठीक है, जो हमारे जबलपुरिया स्टूडेंट है उनको पता है जबलपुर नर्मदा नदी के किनारे स्थित है। चलिए नर्मदा। अगला क्वेश्चन है, सिमलीपाल अभ्यारण्य किस राज्य में? सिमलीपाल अभ्यारण्य किस राज्य में है? बताइए फटाफट। सिमलीपाल अभ्यारण्य बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। चलिए ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, वेरी गुड दोस्तों, बहुत अच्छा प्रयास करें आप मेरे प्यारे दोस्तों। ऑप्शन बी ओडिशा, सिमलीपाल अभ्यारण्य ओडिशा में स्थित। क्वेश्चन नंबर 9 आपके स्क्रीन पर है, थारू किस राज्य की प्रमुख जनजाति है? बहुत जल्दी बताएंगे। बहुत बढ़िया मेरे प्यारे दोस्तों, एक्सीलेंट एफर्ट, काफ़ी अच्छा प्रयास कर रहे हैं आप, ऐसे ही लगे रहिए। थारू किस राज्य की प्रमुख जनजाति है? चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, उत्तरांचल, उत-, यानी कि उत्तराखंड की प्रमुख जनजाति थारू। क्वेश्चन नंबर 10वां आपकी स्क्रीन पर, किस रेगुलेटिंग एक्ट के तहत कोलकाता में एक सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी? ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है। किस रेगुलेटिंग एक्ट के तहत कोलकाता में एक सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई है? I hope सभी लोग राइट आंसर देंगे। चलिए एक्सीलेंट, बहुत बढ़िया मेरे प्यारे मित्रों। चलिए ऑप्शन भी राइट हो जाएगा, सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी, ठीक है, सत्रह सौ तिहत्तर रेगुलेटिंग एक्ट के तहत कोलकाता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ आपकी स्क्रीन पर, संविधान के प्रारूप पर कुल कितने दिन बहस हुई थी? बताइए, जल्दी से बताएंगे। चलिए वेरी नाइस, बहुत बढ़िया मेरे प्यारे दोस्तों। चलिए ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, 114 दिन। संविधान के प्रारूप पर कुल कितने दिन बहस हुई थी? 114 दिन। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ हमारा, राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? बताइए फटाफट से, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों, आप लोग शेयर नहीं कर रहे हैं वीडियो, गलत बात है। आपके लिए इतनी मेहनत की जाती है चैनल के द्वारा से, तो आपको इतना सपोर्ट करना चाहिए। जल्दी से सभी लोग इस वीडियो को शेयर कर दें ताकि 2000 स्टूडेंट आज जुड़ सके लाइव। दोस्तों प्लीज़ सपोर्ट करिए वीडियो, एक बार फटाफट सभी लोग लाइक कर दें जितने लोग लाइक नहीं किए हैं। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, फजल अली, ठीक है। राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? Fazal Ali. Question number thirteen, Bhopal gas दुर्घटना कब हुई थी? भोपाल गैस दुर्घटना कब हुई थी? बताइए फटाफट से। चलिए बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत अच्छा प्रयास मेरे प्यारे दोस्तों। ऑप्शन बी तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को, ठीक है। तो इसमें कौन सी गैस का रिसाव हुआ था? मिथाइल आइसोसाइनेट। ये भी क्वेश्चन बनता है, भोपाल गैस दुर्घटना में कौन सी गैस का रिसाव हुआ था? मिथाइल आइसोसाइनेट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपके स्क्रीन पर, श्वेत रक्त कण का जीवन काल कितना होता है? श्वेत रक्त कण का जीवन काल फटाफट से बताइए। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, एक से चार दिन का, ठीक है, एक से चार दिन का। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपके स्क्रीन पर है, मनुष्य में लगभग कितने लीटर लार प्रतिदिन निकलती है? मनुष्य में लगभग कितने लीटर लार प्रतिदिन निकलती है? बहुत बढ़िया प्रयास मेरे प्यारे दोस्तों, आप सब इसी तरह से पार्टिसिपेट करिए, लास्ट तक बने रहेंगे सभी लोग और लास्ट में अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे, ठीक है। चलिए सभी कमेंट रीड करता हूँ। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, 1.5 लीटर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आपकी स्क्रीन पर है, मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? चलिए ऑप्शन आपके सामने दिए, बताइए फटाफट से। बहुत अच्छा मेरे प्यारे दोस्तों, चलिए ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, अग्नाशय, ठीक है। अग्नाशय जो है मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आपके स्क्रीन पर है, विश्व में सर्वप्रथम किस व्यक्ति को रसायन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था? विश्व में सर्वप्रथम किस व्यक्ति को रसायन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था? जल्दी जल्दी आंसर देंगे आप लोग। चलिए excellent effort, option B right हो जाएगा, जे एच वेंट हाफ को। क्वेश्चन नंबर एटीन आपके स्क्रीन पर है, चीन सर्वप्रथम वीटो का प्रयोग कब किया था? चीन सर्वप्रथम वीटो का प्रयोग कब किया था? बताइए फटाफट से। चलिए बहुत बढ़िया, चलिए very good, option A correct हो जाएगा, अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर में। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आपके स्क्रीन पर है, डब्ल्यू एच ओ की स्थापना किस वर्ष हुई थी? डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जो कि अभी काफ़ी अच्छा खासा चर्चा में है। बताइए डब्ल्यू एच ओ की स्थापना किस वर्ष हुई थी? फटाफट से बताएंगे। मैं कई बार एग्जाम में आपको, कई बार इस टेस्ट पेपर में आपको मैं सॉल्व करा चुका हूँ, बताइए फटाफट से।
चलिए ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। सात अप्रैल 1948 को डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी। अच्छा देखिए, डब्ल्यू विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? सात अप्रैल को मनाया जाता है, चूंकि इसी दिन इसकी स्थापना हुई थी तो विश्व स्वास्थ्य दिवस सात अप्रैल को मनाया जाता है। अच्छा, विश्व स्वास्थ्य विश्व स्वास्थ्य संगठन, इसके वर्तमान में जो डायरेक्टर जनरल है कौन है? टेड्रोस एधानोम, ठीक है। टेड्रोस एधानोम याद रखेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपसे ये क्वेश्चन पक्का एग्जाम में पूछा जाने वाला। डब्ल्यू एच ओ के बारे में सारी जानकारी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है डब्ल्यू एच ओ का? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने इस टेस्ट में करा, पिछले टेस्ट में करा चुका हूँ, जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, नाटो की सदस्य संख्या कितनी है? नाटो की सदस्य संख्या फटाफट से बताएंगे और नाटो का फुल फॉर्म भी बताएंगे आप लोग, जल्दी से बताइए नाटो का फुल फॉर्म, नाटो की सदस्य संख्या कितनी है? चलिए बहुत बढ़िया, काफ़ी लोग सही आंसर दे रहे हैं। चलिए नाटो का फुल फॉर्म क्या होता है? नॉर्थ एटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। इसकी सदस्य संख्या वर्तमान में कितनी है? थर्टी है, थर्टी देश हैं, ठीक है, थर्टी स्टेट्स। इसकी स्थापना कब हुई थी? चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, जो स्टूडेंट नए जुड़ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक नहीं किया है, और साथ ही साथ इस बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको डेली शाम को सात बजे टेस्ट का नोटिफिकेशन मिल सके। जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। चलिए वीडियो एक बार फटाफट लाइक कर दे सभी लोग। बताइए इसका आंसर, गुट निरपेक्ष आंदोलन का पहला शिखर सम्मेलन कब हुआ था? N A M non alignment movement का पहला शिखर सम्मेलन कब हुआ था? बताइए फटाफट से बताएंगे सभी लोग। चलिए चलिए बहुत अच्छा मेरे प्यारे मित्रों, बहुत बढ़िया। इसका राइट आंसर हो जाएगा 1968 में, सॉरी 1961 में, उन्नीस सौ इकसठ में, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, ज्योति तीव्रता का मात्रक क्या है? ज्योति तीव्रता का मात्रक क्या है? चलिए बताइए फटाफट से। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, अभी तक आपने शेयर नहीं किया है वीडियो तो शेयर कर दीजिए जल्दी से, 2000 स्टूडेंट लाइव होने चाहिए दोस्तों। चलिए बहुत बढ़िया, ऑप्शन डी कैंडला। ज्योति तीव्रता का मात्रक क्या है? कैंडला है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री आपके स्क्रीन पर है, मोटरसाइकिल का आविष्कारक कौन है? देखिए जितने भी क्वेश्चन मैं लेकर आता हूँ सारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। पिछली दस वर्षों की परीक्षाओं में बार बार पूछे गए हैं और एक आपको सॉल्व करना बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहे। पचास क्वेश्चन है। चलिए बहुत बढ़िया, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, सभी लोग राइट आंसर दे। जी डैमलर, मोटरसाइकिल के आविष्कारक G Daimler. Question number twenty four, alcohol कितने डिग्री सेल्सियस पर जमता है? बताइए बहुत जल्दी फटाफट से, बिल्कुल टाइम नहीं रहता, टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करना, कम से कम टाइम में ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चन। चलिए काफ़ी लोग इसका आंसर नहीं बता पा रहे हैं। चलिए इसका राइट आंसर मैं बता देता हूँ, ऑप्शन बी माइनस एक सौ पंद्रह डिग्री सेल्सियस पर, ठीक है, अल्कोहल जमता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, कान पर ध्वनि का प्रभाव कितने समय तक रहता है? कान पर ध्वनि का प्रभाव कितने समय तक रहता है? बताइए। ये साइंस का क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछा गया है। एक्सीलेंट, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, जी ए डबल टी का स्थान डब्ल्यू टी ओ ने कब लिया था? यानी गैट का स्थान डब्ल्यू टी ओ ने कब लिया था? जल्दी जल्दी बताएंगे और इसका फुल फॉर्म भी बताइए आप। जी ए डबल टी का फुल फॉर्म क्या है? नाम का फुल फॉर्म मैंने बताया था अभी, गुट निरपेक्ष आंदोलन, इसका जो फुल फॉर्म क्या था इंग्लिश में? नॉन अलाइन मूवमेंट, ठीक है। अब गैट का फुल फॉर्म बताइए फटाफट से। चलिए, general agreement on tariff and trade, ठीक है, इसका स्थान कब लिया था डब्ल्यू टी ओ ने, यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ने 1995 में, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फटाफट से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन आपके स्क्रीन पर है। म्यूचुअल फंडों एवं स्टॉक मार्केट के नियंत्रण के अधिकार किसे दिया गए हैं? म्यूचुअल फंड और स्टॉक मार्केट के नियंत्रण का अधिकार किसको दिया गया है? चलिए बहुत बढ़िया, सेबी, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। सेबी का फुल फॉर्म क्या होता है? Securities and exchange board of India, SEBI. SEBI के वर्तमान में प्रमुख कौन है? ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा आपसे। सेबी का के वर्तमान में प्रमुख कौन है? चलिए बताइए फटाफट से। अजय त्यागी हैं, ठीक है, अजय त्यागी। और इसका हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। सेबी की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? सेबी की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अठासी में, ठीक है, उन्नीस सौ अठासी में। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। भारत में राष्ट्रीय आय के अनुमान के आंकड़े कौन जारी करता है? राष्ट्रीय आय के अनुमान के आंकड़े कौन जारी करता है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट आपकी स्क्रीन पर है। चलिए बहुत बढ़िया, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, सी एस ओ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है आपके स्क्रीन पर। किस संविधान संशोधन द्वारा राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की सेवा मुक्ति की आयु साठ से बढ़ाकर बासठ वर्ष कर दी गई? चलिए बताइए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का आंसर फटाफट से देंगे सभी लोग। बहुत बढ़िया मेरे प्यारे दोस्तों, आप काफ़ी अच्छा प्रयास कर रहे हैं, बिल्कुल। चलिए बहुत अच्छा, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, इकतालीसवां संविधान संशोधन। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, जीवाणु के गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? जीवाणु के गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? ये क्वेश्चन थोड़ा सा मुझे कंफ्यूज्ड है, मुझे इसका आंसर खुद नहीं पता है, आप लोग बताइए जीवाणु के गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है, मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन है। आई थिंक इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, एक होगी। बताइए आप मुझे दोस्तों, अगर गलत होगा तो माफ़ करिएगा, इसका आंसर मुझे नहीं पता है, क्योंकि मेरा जो बैकग्राउंड है बायोलॉजी का नहीं है। तो जीवाणु के गुणसूत्र की संख्या बताइए, जो बायोलॉजी वाले स्टूडेंट ने बताई जीवाणु के गुणसूत्र की संख्या एक होती है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, निम्न में से कौन सा तत्व चौदह साल तक के बच्चों की वृद्धि के लिए सबसे अधिक जरूरी है? कौन सा तत्व चौदह साल तक के बच्चों की वृद्धि के लिए सबसे अधिक जरूरी है? जल्दी से बताएंगे। चलिए एक्सीलेंट, बहुत बढ़िया, प्रोटीन राइट हो जाएगा ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, पाचन और श्वसन नलियाँ कहाँ क्रॉस होती हैं? प्राचन पाचन और श्वसन नलियाँ कहाँ क्रॉस होती हैं, बताइए जल्दी से। चलिए काफ़ी अच्छा प्रयास कर रहे हैं, ऑप्शन ए ग्रसनी में। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, कृत्रिम गुर्दा किस सिद्धांत पर कार्य करता है? कृत्रिम गुर्दा किस सिद्धांत पर कार्य करता है? जो नए स्टूडेंट जुड़े हैं उनको बता दूं, डेली शाम को सात बजे GK Booster Test इस तरह से डेली हम लेकर आते हैं। टाइमिंग सात बजे रहता है, टोटल पचास क्वेश्चन रहते हैं। अगर आप पहली बार जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को प्लीज़ सभी लोग एक बार फटाफट से लाइक कर दें, सभी लोग लाइक करें, शेयर करें। चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा डायलिसिस, ठीक है। कृत्रिम गुर्दा किस सिद्धांत पर कार्य करता है? डायलिसिस के सिद्धांत पर। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, राष्ट्रीय पादप अनुवांशिक संसाधन ब्यूरो कहाँ पर स्थित है?
राष्ट्रीय पादप अनुवांशिक संसाधन ब्यूरो कहाँ पर स्थित है? जल्दी से बताएंगे। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है। बहुत बढ़िया मेरे प्यारे दोस्तों, एक्सीलेंट एफर्ट। चलिए ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, नई दिल्ली। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है आपका, कौन सा जानवर वैदिक सभ्यता द्वारा ज्ञात नहीं था? कौन सा जानवर है जो वैदिक सभ्यता द्वारा ज्ञात नहीं था? इनमें से बताएंगे फटाफट से। चलिए बहुत अच्छा, बहुत अच्छा प्रयास। चलिए ऑप्शन बी चीता। थर्टी सिक्स है, सबसे पुरानी भारतीय दवा आयुर्वेद का उद्गम है। सबसे पुरानी भारतीय दवा आयुर्वेद का उद्गम है। चलिए एक्सीलेंट, वेरी गुड मेरे प्यारे मित्रों। चलिए option B Yajurveda. Question number thirty seven है, संगम साहित्य की भाषा कौन सी है? संगम साहित्य की भाषा फटाफट से बताएंगे, केवल तीन सेकंड का टाइम। चलिए ऑप्शन है तमिल। संगम साहित्य की भाषा कौन सी है? तमिल। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, कण्व राजवंश का संस्थापक कौन था? बताइए। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, बिल्कुल बिल्कुल बहुत बढ़िया। चलिए ऑप्शन ए राइट है। चलिए वासुदेव, ठीक है। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर अगला है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखते हैं, किस चीनी राजा ने दो सौ बीस ईसा पूर्व में चीन की दीवार को बनवाया? जो चीन की दीवार है आपको पता है ये, तो चीन की दीवार को किसने बनवाया था? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, बताइए किसने बनवाया था, कितने लोगों को पता है ये जो चीन की दीवार है। चलिए बहुत बढ़िया, ऑप्शन है सी होंग टी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी आपका, हर्षवर्धन की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? हर्षवर्धन की प्रारंभिक राजधानी फटाफट से बताएंगे। चलिए एक्सीलेंट, बहुत बढ़िया, हिस्ट्री का काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। ऑप्शन है थानेश्वर थी, हर्षवर्धन की प्रारंभिक राजधानी थानेश्वर। फोर्टी वन, बादामी के चालुक्यों का संस्थापक कौन था? बादामी के चालुक्यों का संस्थापक फटाफट से बताएंगे, बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। चलिए बहुत बढ़िया, चलिए एक्सीलेंट, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, जय सिंह प्रथम। बादामी के चालुक्यों का संस्थापक कौन था? जय सिंह प्रथम। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू आपके स्क्रीन पर है, गुप्त संस्था अभिनव भारत के संस्थापक कौन थे? अभिनव भारत के संस्थापक कौन थे बताइए जल्दी से दोस्तों, मेरे प्यारे दोस्तों। वीडियो एक बार सभी लोग लाइक कर दें, सभी लोग फटाफट से लाइक कर दें एक बार, काफ़ी अच्छा लगता है हमें आपका ये लाइक करते हैं तो हमें भी अच्छा लगता है दोस्तों। चलिए बहुत बढ़िया, Ganesh Savarkar option C. Question number forty three है, सूर्य तथा पृथ्वी के बीच न्यूनतम दूरी कब होती है तथा इस स्थिति को क्या कहते हैं? जब न्यूनतम दूरी होती है इस स्थिति को क्या कहते हैं बताइए। सूर्य तथा पृथ्वी की न्यूनतम दूरी कब होती है? चलिए बताइए फटाफट से। बहुत बढ़िया, तीन जनवरी को, ठीक है, इस स्थिति को कहते हैं उपसौर, ठीक है। चलिए काफ़ी अच्छा प्रयास आप सभी का। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, सूर्य से पृथ्वी की अधिकतम दूरी कब होती है? अधिकतम दूरी अभी मैंने न्यूनतम दूरी बताया उसको उपसौर कहते हैं, अब अधिकतम दूरी आपको बताना है कब होती है। चलिए एक्सीलेंट प्रयास, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, चार जुलाई को उसको क्या कहते हैं? अधिकतम दूरी की स्थिति को अपसौर कहते हैं, ठीक है। ये दोनों आपको याद रखना है, ठीक है, उपसौर और अपसौर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, पृथ्वी के निकटतम सितारे से प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? जो निकटतम सितारा है प्रकाश को, सितारे के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में, पृथ्वी पर पहुंचने में कितना समय लगता है बताइए। चलिए चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, 4.3 सेकेंड। क्वेश्चन नंबर 46, क्षोभ मंडल की मोटाई में किस ऋतु में वृद्धि होती है? क्षोभ मंडल की मोटाई यानी ऊंचाई में किस ऋतु में वृद्धि होती है, बताइए। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, ऑप्शन भी राइट हो जाएगा, ग्रीष्म ऋतु में। क्वेश्चन नंबर 47, फेरेल का नियम किससे संबंधित है? एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछा गया, फेरेल का नियम किससे रिलेटेड है, बताइए फटाफट से। चलिए बहुत अच्छा दोस्तों, बहुत बढ़िया, पवनों की दिशा से संबंधित है, ठीक है, पवनों की दिशा से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 48 है, गंगा सिंधु मैदान में कौन सी मिट्टी सबसे अधिक पाई जाती है? गंगा सिंधु मैदान में कौन सी मिट्टी सबसे अधिक पाई जाती है, बताइए फटाफट से। बहुत अच्छा प्रयास, चलिए बहुत बढ़िया, ऑप्शन सी जलोढ़ मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर 49 है, कपास का रेशा पौधे किस भाग से प्राप्त होता है? जो कपास का रेशा है पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है, जल्दी से बताएंगे। चलिए चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, फल से। क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है आपका, प्रसिद्ध करीबा बांध किस नदी पर स्थित? प्रसिद्ध करीबा बांध किस नदी पर स्थित है, जल्दी से बताइए। चलिए बहुत बढ़िया, ऑप्शन इसका सी राइट हो जाएगा, जम्बेजी नदी पर। तो ये थे हमारे जीके बूस्टर के 50 क्वेश्चन। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव बताएं। टोटल सभी लोग फटाफट से कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर कर, सभी के स्कोर में रीड कर रहा हूँ। एक बार वीडियो लाइक कर दे सभी लोग, जाते जाते इस वीडियो को शेयर कर दे फटाफट से, जाते जाते वीडियो शेयर कर दे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको टेस्ट को सॉल्व कर सके। ठीक है दोस्तों, डेली टाइमिंग याद रखेंगे, सात शाम को 7 बजे GK Booster Test। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आप अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।